हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंजलि गुप्ता और स्वागत करती हूँ आपका अपने परिवार स्टडी विद इंजीनियर सुहेल में। तो हम लोगों ने जो अधिगम की कल शुरुआत की थी Learning की, Learning वाले टॉपिक की, तो उसमें उससे रिलेटेड आज एक थ्योरी है स्किनर की, उसे आज हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन कल जो मैंने आपको अधिगम से रिलेटेड चीज़ें कराई हैं तो उसमें क्या है, जो अधिगम के वक्र जो रह गए हैं आपके और एक आध जो चीज़ें रह गई हैं वो उसके लिए आप जो है दो पेज एक इस तरफ और एक इस तरफ करके दो पेज छोड़ दीजिए। उसके बाद मैं वीडियो के लास्ट में उसको भी करवा दूंगी। पहले जो है वो एक थ्योरी को यहाँ पढ़ लेते हैं, ठीक है, बाद में उस थ्योरी को करवा देंगे। आप अपने नोट्स बना लीजिएगा, पहले दो पेज छोड़ के इसको लिख लीजिए, ठीक है। समझ लेते हैं पहले स्किनर की थ्योरी है क्या, ठीक है। तो इनका थ्योरी का नाम क्या है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, ठीक है। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत स्किनर की थ्योरी का नाम है। ऑपरेंट कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग इधर टी आएगा, ठीक है, ऑपरेंट कंडीशनिंग बाय स्किनर, ठीक। uh, जो इसका अन्य नाम है वो क्या है, अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत आ, बोलते हैं इसे। आ, ये आपसे पूछ लेते हैं अलग अलग नाम से कि ये थ्योरी जो नाम है वो किसकी है, किसने दी है, ये सिद्धांत किसने दिया है। अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत, अभिक्रमित अनुदेशन सिद्धांत, नैमित्तिक अनुबंधन सिद्धांत, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अनु अभिक्रमित अनुदेशन और नैमित्तिक अनुबंधन सिद्धांत, ये आपसे जो है एग्जाम्स में बहुत बार पूछ लेते हैं। इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग बोलते हैं इसे, किस किसने दिया है, नैमित्तिक अनुबंधन सिद्धांत। और ये प्रोग्राम्ड जो है इंस्ट्रक्शन किसने दिया है, अनुबंधन अनुदेशन सिद्धांत, ठीक है, ये आपसे पूछ लेते हैं। तो इनके जो अलग अलग नाम हैं वो आपसे एग्ज़ाम्स में बहुत बार पूछे गए हैं और प्लीज़ इन्हें जो है अच्छे से नोट डाउन करके याद कर लीजिएगा। फिर हम देखते हैं ये आर एस थ्योरी, इनकी थ्योरी, ये थ्योरी किसने दी है, आर एस थ्योरी दी है स्किनर ने, ठीक है। आर एस थ्योरी किसने दी है, स्किनर ने। जहाँ पे आर क्या है आपका रिस्पॉन्स और एस क्या है स्टिमुलस, ठीक है। आर है रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स का मतलब है अनुक्रिया, ठीक है, जो भी हम लोग अनुक्रिया करते हैं वो है रिस्पॉन्स, ठीक है। और स्टिमुलस क्या है, उद्दीपक। तो ये क्या है, अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत, ठीक है, किसने दिया है, स्किनर ने दिया है। अनुक्रिया तो आप समझ ही रहे होंगे कि आपको आ, किसी चीज़ का के होने के बाद अगर कोई आप रिस्पॉन्स करते हैं तो वो अनुक्रिया होती है। जैसे अगर मोबाइल या टेलीफोन आपका बज रहा है तो फिर आप उसे जब पिक कर रहे हैं तो वो क्या है, अनुक्रिया है।
ठीक है, तो समझ में आ गया कि उद्दीपक होता क्या है। जैसे अनुक्रिया तो आप समझ ही गए होंगे कि अगर आपने रिस्पॉन्स किया किसी चीज़ का तो वो है अनुक्रिया। और उद्दीपक क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आपका जैसे अगर भोजन देख के आपके मुंह में लार आ रही है, आपने पावलोव का सिद्धांत पढ़ा हो कि भोजन रहता है और उसे देख के जो पावलोव का कुत्ता रहता है, नॉर्मली जो भी कुत्ते हैं उनके अगर भोजन देख के लार आ रही है तो क्या है, भोजन आपका जो है स्टिमुलस है ना, उद्दीपक है, और लार आना क्या है, अनुक्रिया है। ठीक है, तो स्टिमुलस क्या होता है, जिसको देखकर हम जिसके बाद जिसके बाद हम लोग क्रिया करते हैं, तो वो है हमारा क्या, उद्दीपक होता है। ठीक है, और ये आपसे ज़रूर पूछ लेते हैं, आर एस थ्योरी किसने दी है, स्किनर ने दी है, इम्पॉर्टेंट है। मैं यहाँ यहाँ पर लिखा जो भी मैं कुछ करवाती हूँ आपको, जितने भी टर्म्स या लाइंस लिखवाती हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं रहता है, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं और बहुत जो है वो इम्पॉर्टेंट चीज़ें ही मैं लिखवाती हूँ, कोई भी फालतू की चीज़ जो नहीं रहती है इसमें। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि स्किनर जो थे वो अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे। ठीक है, क्रिया प्रसूत सिद्धांत किसके जनक कौन है, स्किनर है। ये आपको याद रखना है, क्रिया प्रसूत सिद्धांत के जनक कौन है, स्किनर है। उन्होंने चूहे और कबूतर पर प्रयोग किया। स्किनर ने किस पर प्रयोग किया था, चूहे और कबूतर पर। जनरली आप लोग आपने पढ़ा होगा कि स्किनर ने चूहों पर प्रयोग किया, लेकिन स्किनर ने जो है कबूतर पर भी प्रयोग किया था। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो ये पूछ लेते हैं एग्जाम्स में कि स्किनर ने आ, किस पर प्रयोग किया, चूहे और कबूतर पे किया। अगर आपने अपने बीएड या डीएलएड जो भी वीटीसी है उसमें पढ़ा हो स्किनर की जो स्टोरी है इसमें क्या होता है, चूहे पर प्रयोग किस तरह से किया है, नहीं पढ़ा तो मैं बता देती हूँ कि जैसे अगर जो चूहा था तो स्किनर का जो एक बॉक्स था, जैसे चूहे का जो एक बॉक्स होता है, ठीक है, तो उसे स्किनर बॉक्स के नाम से जाना जाता है। तो जो बॉक्स था उसमें एक भूखे चूहे को रखा गया, ठीक है। अब उस चूहे को जो है ना वो खाना खाना आ, मतलब भूख लगी रहती है और वहाँ पे एक जो लीवर होता है जिसे जो बटन रहता है उसे दब, जैसे दबाने पर भोजन प्राप्त होता है, ठीक है। तो जो चूहा है वो दौड़ लगाता है अपने जो जिस बॉक्स में वो बंद रहता है। तो दौड़ लगाने के पे होता क्या है कि आ, उसे बताया नहीं मतलब उसे ये तो नहीं पता होता ना कि लीवर दबाएंगे तो खाना मिलेगा, वो तो बस ऐसे ही रैंडमली दौड़ लगाता है और जैसे ही उसका पैर लीवर पर पड़ता है तो उसको जो है वो खाना मिल जाता है। तो ऐसा दो तीन बार करने पर उसे फिर ये आ, मतलब आ, समझ आ गया कि लीवर दबाने पे मुझे भोजन प्राप्त हो जाएगा, तो उससे उसकी जो है वो भूख मिट जाएगी। तो ये उसका प्रयोग था। अब ये अब ये चीज़ भोजन बार बार मिल रहा है, अब वो उसी चीज़ के लिए वो बार बार जो है वो लीवर को दबा रहा है, तो ये क्या है, पुनर्बलन है। ठीक है, एक काम को बार बार जब हम दोहराते हैं तो वो क्या होता है, पुनर्बलन होता है। ठीक है, तो यही इस आ, इसी से इन्होंने जो है पुनर्बलन शब्द भी दिया, ठीक है। दो शब्द दिए, पुनर्बलन और पुनर्बलन और दंड जो है दो शब्द दिए स्किनर ने, ठीक है। तो इन्होंने चूहे और कबूतर पर प्रयोग किया। कबूतर का भी यही था कि जो आ, मतलब एक प्रयोग नहीं है, मतलब चूहे और कबूतर पे काफ़ी सारे प्रयोग करते थे। तो जैसे कबूतर का एक प्रयोग ये है कि जो बटन दबाने पर, जैसे पिंजड़े में बंद रहता था और बटन दबाने पर या कुंजी दबाने पर उसको जो है दाना मिल जाता था, भूखा कबूतर था, ठीक है। और इनका चूहा कैसा था, सफ़ेद चूहा था इनका, ठीक है। और और कबूतर पे एक प्रयोग ये है कि वो चूहे वो कबूतर से जो है वो उसकी चोंच से आर्ट बनवाना चाहते थे, इस तरह की भी एक प्रयोग है, ठीक है। तो इनके काफ़ी सारे प्रयोग रहते हैं। अब देख लेते हैं दो महत्वपूर्ण शब्द दिए स्किनर ने। पहला है पुनर्बलन, जिसे कहते हैं रीइंफोर्समेंट, ठीक है। दूसरा है दंड, ठीक है, पनिशमेंट। रीइंफोर्समेंट जो है पुनर्बलन सिद्धांत के जनक तो सी एल हल है, क्लार्क, सी एल हल है, क्लार्क हल। अब हम इसको याद कैसे करेंगे, पुनर्बलन जो है, पुनर्बलन बल, पुनर्बल से याद कर सकते हैं, हल से, ठीक है, रिलेट करके। पुनर्बलन सिद्धांत तो सी एल हल ने दिया, लेकिन पुनर्बलन जो शब्द है वो किसने दिया है, स्किनर ने, ठीक है। पुनर्बलन शब्द की बात या पुनर्बलन की बात कौन करते हैं ज़्यादा, तो वो स्किनर करते हैं, लेकिन पुनर्बलन सिद्धांत के जनक कौन है, वो सी एल हल है, ठीक है। तो इसको आप याद रखेंगे। अब देख लेते हैं पुनर्बलन होता क्या है। व्यवहार को दोहराने के लिए दिया गया बल, ठीक है। अब जैसे चूहा था, बार बार जो है लीवर पर पैर मारता था और उसे भोजन जो है वो प्राप्त हो जाता था, तो वो बार बार वही क्रिया करता था भोजन पाने के लिए। तो व्यवहार को दोहराने के लिए दिया गया बल, ठीक है। और दंड क्या है, किसी गलत आदत या व्यवहार को रोकने के लिए दिया जाता है, ये तो सभी को पता है दंड कैसा होता है, ठीक है। और दंड होते क्या, ये इधर मैंने लिख दिया है। दंड जो है दो प्रकार के हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। ये आपको पता ही होगा कि जो अब पॉजिटिव कैसे है देख लेते हैं। दंड अगर पॉजिटिव है मतलब कि किसी को एक्स्ट्रा काम देना, ठीक है, पॉजिटिव दंड जो होते हैं, या एक्स्ट्रा एक्टिविटी के लिए कहना, या बोलना कि आ, इतनी रे इतनी दौड़ लगा के आओ, तो ये क्या है, दंड है एक तरह का, ठीक है, अपना काम करवाना, ठीक है। तो ये क्या है, जो आपका पॉजिटिव आपका पनिशमेंट में आता है। नेगेटिव पनिशमेंट तो आप जानते ही हैं, मान लीजिए कि पनिश करना, ठीक है, खड़ा कर देना आ, आपको सीट पर या इस तरह का जो भी होता है, ये क्या है, पनिशमेंट है, जो कि नेगेटिव है, जो कि नहीं करना चाहिए। और जो ये है वो पॉजिटिव पनिशमेंट होती है। तो दंड क्या है, दो प्रकार के होते हैं। अब हम लोग पढ़ लेते हैं पुनर्बलन के बारे में, ठीक है।
पुनर्बलन क्या है, रीइंफोर्समेंट क्या है, किसी चीज़ को मजबूत या प्रोत्साहित करने के लिए करने की क्रिया प्रबलित होने की अवस्था, ठीक है। मतलब किसी चीज़ को हम लोग करते हैं और वो काम बार बार हो, उसके लिए हम लोग क्या देते हैं, पुनर्बलन देते हैं, ठीक है। इनके अनुसार उद्दीपन को पहले प्रस्तुत नहीं करना चाहिए, पहले अधिगमकर्ता को अनुक्रिया करने देनी चाहिए। यदि अनुक्रिया ठीक है तो उचित पुनर्बलन देना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं आ, जो स्किनर है, तो ये कहते हैं पहले उद्दीपन को प्रस्तुत नहीं करने देना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए पहले आप ये नहीं कहेंगे बच्चे से कि आ, ये चॉकलेट लो और उसके बाद जो है ये वाला काम कर लो, तो आप इसे पहले पुनर् जो है उद्दीपन नहीं दे देंगे, ठीक है। पहले क्या है उसको अनुक्रिया करने देंगे, उसे अपना काम करने देंगे और उसके बाद जो है आ, उसको उसके अच्छे काम के लिए आप उसे पुनर्बलन दे सकते हैं, ठीक है। या आप उसे खेलने देंगे या आ, उसे मतलब अच्छी चीज़ जैसे उसको जिसमें मन लगता है, मान लीजिए मोबाइल दे दिया, तो जब वो काम कर लेगा उसके बाद आपको पुनर्बलन देना है, ये इनका कहना था, ठीक है, स्किनर का। पुनर्बलन के क्या है प्रकार, दो प्रकार हैं इनके, सकारात्मक और नकारात्मक पुनर्बलन। देख लेते हैं ये किस तरह से। सकारात्मक पुनर्बलन क्या है, स्ट्रेंथन्स अ बिहेवियर, बिहेवियर को मजबूत करने के लिए सकारात्मक पुनर्बलन दिया जाता है, ठीक है, व्यवहार को मजबूत करने के लिए। नकारात्मक पुनर्बलन क्या है, वीकेन वीकेंस अ बिहेवियर, ठीक है, बिहेवियर को, एक बिहेवियर है उसको uh, जो है वो वीक करने के लिए अगर गलत बिहेवियर है तो हम लोग नकारात्मक पुनर्बलन देंगे। अब होता कैसे, इसका एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। जैसे सकारात्मक पुनर्बलन में क्या है, प्रशंसा, और जैसे बच्चा अगर आप बच्चे को टीवी अगर दिखा रहे हैं लेकिन उसमें आप उसको ज्ञान की चीज़ें दिखा रहे हैं, तो ये क्या है, उसके जो व्यवहार को है वो अच्छा करेगा और वो टीवी भी देख रहा है तो वो बार बार मतलब पसंद करेगा। इसीलिए तो आईसीटी का प्रयोग करते हैं ना हम लोग बच्चों को पढ़ाने के लिए। तो मनोरंजनपूर्ण टीवी कार्यक्रम से ज्ञान प्रदान करना, ये क्या है आपका सकारात्मक पुनर्बलन है, ठीक है। नकारात्मक पुनर्बलन क्या है, कुछ समय के लिए चीज़ें ले लेना जिसे बच्चा पसंद करता है, ठीक है। नकारात्मक पुनर्बलन क्या होता है, कुछ समय के लिए उस बच्चे से वो चीज़ ले लेना जिसे वो पसंद करता है। मान लीजिए आप उसे कह देंगे अगर तुम ये काम नहीं करोगे तो फिर तुमसे मोबाइल ले लिया जाएगा या फिर तुमको खेलने नहीं दिया जाएगा, तो ये क्या है, नकारात्मक पुनर्बलन है, ठीक है। एक भी गलत बिहेवियर को मान लीजिए वीक करने के लिए ये नकारात्मक पुनर्बलन का हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो पुनर्बलन के क्या है, दो प्रकार हैं, ठीक।
अब देखते हैं पुनर्बलक क्या होता है। पुनर्बलक दो टाइप के होते हैं, प्राथमिक पुनर्बलक और द्वितीय पुनर्बलक। क्या होते हैं? भोजन, पानी, हवा व्यवहार करने पर मजबूर करें। प्राथमिक पुनर्बलक मतलब ये जो है वो चीज़ें ज़रूरी ही हैं, है ना। ये हमारी क्या है बेसिक जो नीड होती है, भोजन, पानी, हवा अगर आपको मजबूर कर रही है, भूख लग रही है तो आप ज-, आ, मतलब रिस्पॉन्स करेंगे ही करेंगे, ठीक है ना, आ, भूख लगने पर। और द्वितीय पुनर्बलक क्या होता है? पैसा ग्रेड, सॉरी पैसा ग्रेड तारीफ अगर व्यवहार करवाती है, पैसा ग्रेड तारीफ अगर आपसे व्यवहार करवाती है, मान लीजिए आपने किसी की प्रशंसा कर दी और उसके बाद आप वो काम कर रहे हैं, या आप, आ, या फिर आपको अच्छे मार्क्स मिल गए उसके बाद आप सोच रहे हैं नहीं अब, अब और अच्छा पढ़ना है, तो ये क्या है आपका सेकेंडरी जो हो जाता है, ठीक है, रीइंफोर्स द्वितीयक पुनर्बलक। और प्राथमिक पुनर्बलक क्या है, जो आपकी आ, मतलब प्राइमरी चीज़ें होती हैं, ठीक है, भोजन, पानी, हवा अगर आपको व्यवहार करने पर मजबूर करे तो ये क्या है, प्राथमिक पुनर्बलक, ठीक है। ये आपने पढ़ा। दंड को मैंने ये समझाई दिया है, पॉजिटिव होते हैं और निगेटिव होते हैं। अब इनकी बुक्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, काफ़ी बार पूछी गई है। स्किनर की दो बुक हैं, द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म और टेक्नोलॉजी ऑफ teaching, ठीक है, दो बुक्स हैं इसकी, स्किनर ने जो दी हैं, लिखी हैं। तो बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म कैसे याद करेंगे, ऑर्ग, ऑर्गन जो है ना, ऑर्गन, ऑर्गन से स्किन से याद करेंगे आप ऑर्गन, ठीक है, स्किन से ऑर्गन को रिलेट करेंगे और फिर इस इनकी जो ये बुक है वो याद कर लेंगे हम लोग, बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म। और इनकी सेकेंड बुक है टेक्नोलॉजी ऑफ teaching, ठीक है। तो जो है स्किनर के स्किनर ने जो हम ये थ्योरी दी है उसके बारे में हम लोगों ने काफ़ी चीज़ जानी है। अब हम लोग जो है थोड़ी सी और जानकारी लेंगे स्किनर के बारे में, फिर अधिगम के जो है वक्र पढ़ेंगे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जब तक, ठीक है। अब इसके आगे हम देखते हैं इन्होंने दो प्रकार के जो है वो व्यवहार बताए हैं, दो प्रकार के बिहेवियर बताए हैं स्किनर ने। कौन से हैं वो, एस टाइप और आर टाइप, ठीक है, स्टिमुलस टाइप और रिस्पॉन्स टाइप, दो प्रकार के जो है वो बिहेवियर बताए हैं। देख लेते हैं कि क्या है। एस टाइप बिहेवियर को कहते हैं प्रतिवादित व्यवहार, ठीक है, इसे कहते हैं प्रतिवादित व्यवहार जो कि स्टिमुलस पर बेस्ड होता है, उद्दीपक पर आधारित होता है, ठीक है, उद्दीपक पर आधारित है। और ये होता क्या है इसमें, स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है आपकी, आप जो है वो स्वाभाविक प्रतिक्रिया करेंगे ही करेंगे, ठीक है। जैसे कि इसमें एग्जाम्पल होता है स्टिमुलस बेस्ड जो आपकी प्रतिक्रिया होती है वो कैसी होती है, जैसे कि आपके आँख में धूल पड़ी और आपने आँखें जो है वो बंद कर ली, आप बंद करेंगे ही उस टाइम पे, वो आपको मतलब वो आपकी इच्छा पर नहीं निर्भर करता है कि आपको करनी है या नहीं करनी है, वो स्वाभाविक है, ठीक है। कोई अच्छी चीज़ देखने में मुंह में पानी आना स्वाभाविक है, ठीक है, स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती होती है। तो ऐसे ही जो है वो एस टाइप में क्या आता है, आपको जो प्रतिक्रिया है वो कैसी होगी, स्वाभाविक, स्टिमुलस पर बेस्ड होगी, ठीक है। और स्टिमुलस है क्या हमारा, जो भी मान लीजिए धूल है तो वो हमारा स्टिमुलस हो गया, ठीक है, क्योंकि उसके बाद ही आपने जो है प्रतिक्रिया की, ठीक है। भोजन आपको जो जो भी देख के आपको मुंह में पानी आया अच्छी चीज़ देख के, तो वो क्या है आपका स्टिमुलस है, ठीक है। स्टिमुलस आपको समझ आ गया होगा किसे कहते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे रोशनी पड़ने पर आंख बंद हो जाना, ठीक है, तो ये क्या है, स्टिमुलस बेस्ड है। और सेफ्टी पिन चुभने पर शरीर का अंग हम देखते हैं ना, सेफ्टी पिन चुभने पर थोड़ा सा हम लोग ऐसे मुड़ जाते हैं, तो शरीर के अंग का मुड़ना, तो ये क्या है, इसके एग्जाम्पल्स हैं कुछ, ठीक है। फिर हम देखते हैं आर टाइप या क्रिया प्रसूत व्यवहार कहते हैं जिसे, या फिर परिचालन व्यवहार कहते हैं। रिस्पॉन्स टाइप जो है व्यवहार है वो कैसा होता है, ठीक है, अनुक्रिया पर आधारित होता है। ये कैसा व्यवहार है, अनुक्रिया पर आधारित है, ये इच्छा अनुसार होता है, ये, ये आपको कोई फोर्स नहीं कर सकता, ये आपकी इच्छा पर बेस्ड है कि आप उसे करना चाहेंगे या नहीं करना चाहेंगे, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल जैसे टेलीफोन की अगर रिंग बज रही है तो फिर ये आप पर निर्भर करता है कि आप उसे पिक करेंगे या नहीं करेंगे, ठीक है ना, रिसीव करेंगे या नहीं करेंगे। तो ये क्या है, इच्छा पर बेस्ड होता है। परिचालन व्यवहार क्या तो कैसा होता है, बाह्य होता है, ठीक है। क्रिया प्रसूत परिचालन व्यवहार हमने देखा। आर टाइप क्या होता है, जो रिस्पॉन्स पर आधारित होता है, ठीक है। तो आ, ये जो हम लोगों ने आ, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत है स्किनर का ऑपरेंट कंडीशनिंग, तो ये थ्योरी हम लोगों ने जो है वो अच्छे से पढ़ लिया है। आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट सारी चीज़ें करा दी हैं, बाकी जो प्रैक्टिस है वो आपको तो बुक ला के करनी ही पड़ेगी। साथ में अगर जैसे प्रैक्टिस रहते हैं क्वेश्चंस के तो उसके नीचे जो भी आ, मतलब पूरा अच्छे से दिया रहता है उसके बारे में डिस्क्राइब करके वो चीज़ें भी आपको ज़रूर पढ़नी होती हैं, ठीक है, ता, ताकि वो और ज़्यादा आपके दिमाग में क्लियर हो जाएं चीज़ें कि आखिर कहना क्या चाहती है ये थ्योरी, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है यहाँ ख़त्म होती है। अब जो वो दो पेज रह गए थे हम लोगों के अधिगम से रिलेटेड, तो उन्हें भी हम लोग जो है वो पढ़ लेते हैं कि आ, क्या है ये। अधिगम Learning कर्व हम पढ़ेंगे और Learning प्लेट्यू क्या होता है, अधिगम वक्र और पठार क्या है, इनको भी देख लेते हैं एक बार। तो पहला है सरल रेखीय वक्र। सरल रेखीय वक्र क्या है, एक समान गति से सीखना, मतलब अगर आप कोई भी आप बीमार नहीं पड़ रहे हैं या फिर आप जो है बराबर पढ़ने में मन लगा रहे हैं, तो क्या है वो धीरे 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 वो सरल रेखी गति से, मतलब टाइम के साथ साथ आप सीखते ही जा रहे हैं धीरे धीरे, तो वो क्या है आपकी सरल रेखी गति। ये आपको ग्राफ से याद रख सकते हैं आप इसे, एक समान गति से सीखना, ठीक है ना, कोई भी कर्व नहीं है इसमें, एक समान गति से सीखना, ठीक। अब सेकंड हमारा उन्नतोदर वक्र या कॉन्वेक्स कर्व क्या होता है। पहले तो आप तेज़ गति से सीखते हैं, फिर आपकी गति जो है धीमी हो जाती है। जैसे कि हम लोग देखते हैं कि बचपन में जब तक हाँ मम्मी हमें पढ़ाती हैं छोटे में, तब तक तो हम बहुत अच्छे से पढ़ते हैं। उसके बाद क्या होता है, फिर हमारी इच्छा पर निर्भर करने लगता है कि हमें पढ़ना है या नहीं करना है, पढ़ना है, ठीक है ना, तो हमारा किस चीज़ में मन लग रहा है। तो आ, ये क्या है, पहले आपने तो बहुत अच्छे से Learning की, उसके बाद आपका जो Learning का ग्राफ है वो स्लो होता चला गया, तो ये क्या है, उन्नतोदर वक्र, ठीक है ना। पहले तेज फिर बाद में धीमी गति से सीखना, मगर ये क्या है, नेगेटिव चीज़ है, ठीक है ना। पहले तेज़ उसके बाद धीरे धीरे धीमी गति होते जाना, ये क्या है, उन्नतोदर वक्र कहते हैं इसे। फिर क्या है, नतोदर वक्र क्या है, कॉनकेव कर्व किसे कहते हैं। जैसे कि आपने आ, पहले आपकी जो Learning है वो धीमे हो रही है, उसके बाद जैसे ही आपका एग्ज़ाम आया आपकी अधिगम बहुत तेज़ होने लगा, Learning बहुत तेज़ होने लगी, आपने चीज़ों को बहुत जल्दी जल्दी पढ़ना शुरू कर दिया, तो ये क्या है, कॉनकेव कर्व है, ठीक है ना। पहले सीखने की गति धीमी और बाद में तेज़ हो जाना, तो ये क्या है, एक पॉजिटिव चीज़ है, ठीक है ना, पॉजिटिव, तो ये क्या है, कॉनकेव कर्व है आपका। फिर फोर्थ है हमारा मिश्रित वक्र। मिश्रित वक्र क्या होता है, आपका मिक्स्ड कर्व होता है, ठीक है ना, कॉम्बिनेशन टाइप ऑफ कर्व कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, कॉम्बिनेशन टाइप ऑफ कर्व। इसमें सारे कर्व आ जाते हैं आपके। पहले हो सकता है पहले आपकी Learning धीमे हो रही हो, फिर थोड़े दिन तेज़ हुई हो, फिर धीमी, फिर थोड़ी तेज़, तो ये क्या है आपकी मिक्स्ड जो है कर्व है आपकी, मिश्रित वक्र है, ठीक है ना। फिर हम देखते हैं अधिगम के पठार क्या होते हैं। अधिगम के पठार बेसिकली वो होता है जब आपने कुछ दिन तक तो Learning की, ठीक है ना, उसके बाद या तो आप बीमार पड़ गए या फिर किसी और कारण से, या फिर मन नहीं लगा या जो भी है, तो उस टाइम पे हमारी जो Learning है बहुत धीमी एकदम हो गई है, तो जो Learning का कर्व है वो कैसा हो जाएगा, सीधा हो जाएगा। तो इस टाइप इस टाइम में क्या बोलते हैं, अधिगम का पठार कहते हैं उसे। जिस टाइम में आपकी Learning एकदम धीमे हो रही हो और लेकिन टाइम बढ़ता जा रहा हो, Learning एकदम धीमे हो रही हो, तो फिर वो क्या है आपकी जो है अधिगम का पठार कहते हैं उसे, ठीक है। जब हम कुछ भी सीखते हैं या कार्य करते हैं तो बीच में एक समय आता है जब हमारी गति बहुत धीमी या रुक जाती है, तो हम उसे अधिगम का पठार कहते हैं, ठीक है।
तो जो है हम लोगों ने ये चीज़ें यहाँ पे करी। और एक और कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट क्या आ, देखते हैं कि जो मैच्योरिटी और Learning में क्या संबंध होता है वो भी आप जो है वो नोट कर सकते हैं कि परिपक्वता और अधिगम में क्या संबंध है। परिपक्वता जो है आपको जब आ, अगर जब तक मैच्योरिटी नहीं होगी तब तक आप सीख कैसे सकते हैं, ठीक है ना। जैसे मैच्योरिटी इस तरह से भी होती है, जैसे कि अगर बच्चा ग्रो कर, कर रहा है, जब तक वो आ, चलना नहीं सीखेगा तो फिर बाकी के काम या खेलना या फिर और काम कैसे सीख सकता है, है ना। तो जो आ, इसमें कनेक्शन है वो ऐसा है कि परिपक्वता होने के बाद ही जो है हम लोग अधिगम करते हैं, ठीक है। Learning और मैच्योरिटी का ये क्या है, संबंध है, ठीक है। तो आज की क्लास में हम लोगों ने एक थ्योरी को कंप्लीट कर लिया और Learning का Learning की काफ़ी चीज़ें पढ़ ली। अब हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में जो है वो थॉर्नडाइक की थ्योरी को डिस्कस करेंगे, क्या उन्होंने कहा है, और आगे ऐसे ही अपने बाकी की थ्योरीज को कंप्लीट करते जाएंगे। और आपका इसी तरह जो है वो काफ़ी जो है कोर्स कंप्लीट हो, हो भी गया है और आधा जो बचा हुआ है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। प्लीज़ आप नोट्स जो है वो अच्छे से बनाते रहिए और उन्हें रिवाइज़ करते रहिए, प्लस प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए।